तो कैसे हैं आप सब लो उमेद करता हूं बैतर होंगे दोस्ते इस क्वेशन में हमको गिवन है दा एंगल ऑफ एलिएशन अप दा टॉप अफ टावर फ्रॉम असर्टेन पॉइंट इस 30 डिग्री इफ दा अब्जर्बर मुव्स 20 मीटर तोवर्स दा टावर दा एंगल अफ इस इंक्रीजड वाइ 15 डिग्री दैन हमने फॉइंट करना है हाइट अफ दा टावर तो काफी इंपोर्टेंट क्वेशन है दोस्त तॉम टू के एक्जाम पॉइंट भी से देखा जाए इससे लिए मैं इसको होट्स में कबर किया हुआ है तो चले देख लेते हैं इसको क् दावर फॉर्म कर लेइंगे एक बार अगर हमारा डावर बन जाता है तो काफी आसान होता है क्वेशन को सॉल्फ करना एक टाभर है यहाप पर सबसे पहले एकपर फॉर्म कर लिए एक टावर मैंने यहां से वर्टिकल को इसको ड्रॉ mockर लिए तो यह होगे हमारा टावर के उसके बाद क्या देखो एक पॉइंट है ग्राउंड पे चाहां से हम टावर के टॉप का जो एंगल ओफ एलिवेशन बना रहें वह मारा बन रहें 30 डिग्री तो यहां पर ग्राउंड ले ले लेते हैं इस टावर के फूट से मैंने इधर ग्राउंड ले लिया तो यहां कहीं जैसे यह observer 20 मीटर आगे की तरफ मूब कर रहें अभी observer यहां था जैसे यह 20 मीटर आगे की तरफ मूब कर रहें तो इसका जो एंगल ओफ एलिवेशन है वो 15 degree increase हो जा रहा है तो suppose करो यहां से जो angle of elevation बन रहा है इसको मैं दिखाता हूँ ओके तो 15 degree increase हो रहा है तो यह हो जाएगा 45 तो इसको naming कर देते हैं यह हो गया A यह हो गया B और यह हो गया हमारा C और इसको मैं पकड़ लेता है यहां से D तो कुछ ऐसा हमारा मुकंबल डाइग्राम बनेगा आई ओप आपको डाइग्राम पकड़ में आ गया होगा तो यह वाला angle हो जाएगा यहां से हमारा 90 degree यह vertical ही है टावर तो अभी क्या करना है इसमें यहां से हम move करें थे 20 meter जो AD है हो हमारा 20 meter है इसमें हमने find करना है यह बी-सी height of the tower तो सबसे पहले क्या करेंगा दोस्त इसमें जो एक देख यह पर एक बड़ा वाला triangle हमारा form हो रहा है यह बारा ABC इस वाले अगर triangle की बात करें तो यहां से मैं इसको लेके चलना in triangle in triangle a b c हैना यह हो जाएगा 10 30 तो 10 theta हमारा होता perpendicular upon में base perpendicular basically यह हो गया इसका BC और base हो गया यह AB समझे रहो तो यह हो जाएगा perpendicular upon में base correct है sorry AB हो गया AB है ना तो इसको दिखो जो BC है इसको हम ले ले लेते है height of the tower यहां से जो BC है इसको मैं height of tower लेके चलना हूँ तो यह हो जाएगा यहां से हमारा H और जो AB है इसको हम two parts में break कर सकते है AD plus DB में AD plus DB समझ रहो तो यहां पर जो AD की value वह हमको दे रखिए 20 इसमें place कर रहते है H upon 20 plus BD यह DB यह यहां से हमारी बन जाएगी देखो इसमें जो 1030 है यह हमारा होता 1 upon root 3 equal to यहां से आजाएगा H upon 20 plus DB तो इसको जब आप cross multiply करोगे तो यहां से आपको H मिल जाएगा H equal to आजाएगा 20 plus DB upon में root 3 यह आगी यहां से हमारी equation number 1 समझ रहो I hope आपको इतना पकेड में आग्या होगा तो अभी एक काम और करना है अभी तक अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो यह बार वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब तो बनता ही है तो अब इस वाले triangle में लगा देंगे हम जो यह वाला triangle है न हमारा DBC इसमें हम 10 theta apply करेंगे तो यहां पर में लेके चलना इंट्राइंगल DBC है न हम 10 theta apply करेंगे 1045 1045 यहां से हमारा होजाएगा perpendicular होगया BC और base होगया इसका DB करेक्ट है 1045 होता है हमारा 1 इसके divide में मैं 1 कर देता हम 1045 1 होगया इसके divide में मैं 1 कर दिया अब जो BC है न वो है हमारा height of the tower और यहां जाएगा DB तो यहां से जो DB की value है वो h के equally आ रही है क्यों जब भी हमारा angle 45 degree होता है तो जो perpendicular और base होगा perpendicular और base दोनों क्या होगे equal होगे हमारे यहां पर यहां क्या करना है यह जो DB की value हाई है DB की value हमारी h के equal है इसको उठा के हम क्या करेंगे equation 1 में पटक देंगे हमारा काम बन जाएगा तो यहां से में लेके चलना from equation 1 & 2 क्या हो रहा है देखो यहां से यह जाएगा h equal to 20 plus DB की जगा भी हम h रख देंगे और यहां से आजएगा root 3 अब कुछ नहीं करना जस्ट cross multiply करेंगे यह हो जाएगा यहां से आ रहा है root 3 h equal to 20 plus h इस h को इधर पहुचा दो यह हो जाएगा root 3 plus h root 3 h minus होगा इधर आएगा minus h equal to 20 यहां से h हमारा common आ रहा है h यहां से common मिल जाएगा यहां बच रहा है root 3 minus 1 equal to 20 यहां से h निकल जाएगा 20 over root 3 minus 1 अभी क्या करना देखो थोड़ा सा इसमें हमने race slides करना पड़ेगा race slides के लिए क्या करेंगे इसमें हम multiply कर देंगे root 3 plus 1 से numerator और denominator मे तो यहां से हमको मिल जाएगा यह a minus b और a plus b की form में आ रहा है यहां से हो जाएगा a square minus b square यह जाएगा 3 minus 1 और उपर मिलना है 20 root 3 plus 1 यहां से 2 मिलेगा इससे cancel out होगा 10 यह जाएगा 10 root 3 plus 1 इसको थोड़ा सा अगर आप और simplify करना चाहो root 3 को में लिख सकते है 1.73 plus 1 और into 10 तो यह जाएगा 10 into 2.73 यहां से आपको मिल जाएगा 27.3 यही हमारी क्या होगी height of the tower तो I hope दोस्त आपको question पकड़ में आ गया होगा तो मिलते हैं दोस्त next question में